रवीना टंडन जल्द ही अक्षय कुमार के साथ सालों बाद किसी फिल्म में नजर आने वाली हैं। एक समय पर इनकी जोड़ी बॉलीवुड की फेवरेट जोड़ियों में से एक थी, लेकिन आपसी रिश्ते में दरार आने के बाद दोनों के बीच का प्रोफेशन रिश्ता भी लगभग खत्म हो गया। दोनों के साथ काम भी नहीं किया, लेकिन अब सालों बाद फिर से दोनों एक साथ नजर आने वाले हैं। ऐसे में एक्ट्रेस से अक्षय कुमार को लेकर के एक सवाल किया गया। हाल ही में एक इंटरव्यू में रवीना से अक्षय कुमार की बेवफाई के बारे में पूछा गया, जिस पर अभिनेत्री ने जवाब देने से साफ तौर पे इनकार कर दिया। दरअसल पत्रकारों ने जब ये पूछा कि क्या बेवफाई एक डील ब्रेकर बन गई है, तो रवीना ने कहा, मैं उस पर चर्चा नहीं करना चाहती। मेरे हिसाब से हर रिश्ता विश्वास पर होता है, प्यार और ईमानदारी पर टिका होता है। रवीना के जवाब से लगता है कि उन्होंने अक्षय के साथ अपने पुराने शिकवे गिले भुला दिए हैं। क्या लगता है अक्षय और रवीना के बीच सब कुछ ठीक हो गया है? आपको बता दें कि इसी साल की शुरुआत में रवीना और अक्षय ने इस साल की शुरुआत में एक अवार्ड शो में साथ उपस्थिति दर्ज कराई थी और अब वेलकम थ्री में नजर आने वाले हैं, जिसे लेकर के औपचारिक रूप से welcome to the jungle title दिया गया है। इस बीच उसी इंटरव्यू में रवीना ने यह भी कहा था कि रिश्तों में उनके पास इतिहास का अपना हिस्सा है। उन्होंने और उनके पति निर्माता अनिल थडानी ने एक दूसरे के साथ अपने पास्ट रिलेशनशिप पर कभी चर्चा नहीं की। रवीना आगे कहती हैं कि उनके पति चीजों पर चर्चा करना पसंद नहीं करते हैं जो शायद उनके और उनके अतीत के लिए बहुत निजी है, और ना ही मैं इस पर बात करना पसंद करती हूँ। जब रवीना की मुलाकात अनिल से हुई थी तब उनका तलाक हो चुका था। अनिल थडानी के साथ अपनी पहली मुलाकात के बारे में बात करते हुए रवीना ने कहा, हम 4 अगस्त 2023 को मिले और हमारी बातचीत की शुरुआत हुई और फरवरी 2004 तक हमारी शादी हो गई। खैर, अब इस टीजर को देखने के बाद से जो रवीना और अक्षय के फैंस हैं वो खास से खुश हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक, शेयर, कमेंट, सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही जो बेल आइकन है उसे क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि इन फ्यूचर हम कोई भी वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप तक आसानी से मिल जाए।